हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। इस वीडियो में NRA CET के रिलेटेड अपडेट देने वाला हूँ मैं, ठीक है। आपको पता है काफ़ी टाइम से तीन चार साल हो गए NRA CET के बारे में सुनते आ रहे हैं कि अब होगा, अब होगा, SSC, रेलवे, बैंकिंग का टीयर वन कॉमन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि अब तक क्या हुआ है, ठीक है। अभी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ये मिली थी कि इस ईयर के एंड में NRA CET करवाया जाएगा, तब भी मैंने आप लोगों को कहा था कि बहुत ही मुश्किल है कि इस टाइम तक ये करवा लें। और इस वीडियो में जब एक आरटीआई लगाई गई थी जिसमें टोटल पैंसठ क्वेश्चंस थे, उनका रिप्लाई आया है और जब मैं रिप्लाई पढ़ूंगा आपके सामने तो आपको खुद आइडिया लग जाएगा कि NRA CET कुछ जल्द नहीं होने वाला, ठीक है, ये लंबा खींचेगा अभी। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे अभी IBPS का 2022 का नोटिफिकेशन भी आउट हो गया है कल, ठीक है, जो लोग अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। डिटेल्ड वीडियो का टाइम मिला तो बना दूंगा उसके बारे में। बाकी यहाँ पे जो आरटीआई रिप्लाई आया है वो एक एक करके सारे क्वेश्चंस देखते हैं, इससे आपको थोड़ा ये भी आइडिया लगेगा CGL 2022 NRA CET के थ्रू होगा या जैसे नॉर्मल चल रहा है SSC करवा रहा था टीयर वन वैसे ही होगा, ठीक है। CHSL 2022 की जो एस्पिरेंट्स हैं वो अच्छे से डिसीजन ले पाएंगे अपनी तैयारी आगे कैसे करनी है। और बाकी आप रेलवे का या बैंकिंग का कोई और एग्जाम दे रहे हो अगले साल दोगे या फिर, तो उसके लिए आपको थोड़ा हिंट मिल जाएगा, ठीक। तो काफ़ी सारे सवालों के जवाब आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। आज फिफ्थ जीएसटी डे है, तो सभी लोगों को बधाई जीएसटी डे की। और Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लें, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होते हैं एग्जाम से रिलेटेड वहाँ पे मिल जाते हैं आपको, सारी पीडीएफ मिल जाती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, जिससे आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। मॉक टेस्ट फॉर्म में भी पीडीएफ मिल जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel से जुड़ें। और आज जीएसटी डे के लिए टेन परसेंट ऑफ रखा गया है कोर्सेज पे, जीएसटी टेन कोड यूज करेंगे तो मैथ्स के जितने भी कोर्सेज हैं आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक है, कोर्स पे बाद में आएंगे हम। अभी मैं National Recruitment Agency के बारे में बताता हूँ, पहले जल्दी जल्दी छोटा छोटा बता देता हूँ इसमें होना क्या है, ठीक है। SSC के, IBPS के और रेलवे के जो भी एग्जाम्स होते हैं उनका टीयर वन कॉमन हो जाएगा। ग्रेजुएशन लेवल पे एक अलग एग्जाम होगा, हायर सेकेंडरी लेवल पे अलग और मैट्रिकुलेशन लेवल पे अलग। जो CET का स्कोर होगा उससे या तो स्क्रीनिंग कर दी जाएगी कि इस पर्टिकुलर कट ऑफ से ज़्यादा नंबर लेकर आए तो आप स्टेज टू में जाओगे, ठीक है, या फिर उसके बेसिस पे जो भी रिक्रूटमेंट होगी। सिर्फ टीयर वन CET के थ्रू कराया जाएगा। बाकी जो आगे की स्टेजेस हैं, जैसे SSC cgl एग्जामिनेशन की बात करूं, टीयर टू होता है, टीयर थ्री होता है, जो इंडिविजुअल एजेंसीज हैं, जो SSC है वो SSC अपने एग्जाम्स कराएगा, बैंक के रेलवे अपना और IBPS अपने, ठीक। आगे बात करते हैं, इसमें यह कहा गया है कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक सेंटर होगा जिससे कि लोगों को ज़्यादा दूर ना जाना पड़े, कम से कम स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए, राइट, फर्स्ट टीयर वन स्टेज के लिए। और इतने सारे एग्जाम्स के अलग अलग फॉर्म भरते हैं, तो सबसे पहले ये होगा कि आप CET दे लो, उसके स्कोर के बेसिस पर अगर आपका अच्छा आ रहा है, आपको लग रहा है कि आगे और एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबल बन जाओगे उस स्कोर के बेस पे, तो ही आप अप्लाई करना है, ऐसा कुछ थोड़ा रहेगा, ठीक है। क्लियर गाइडलाइंस तो नहीं है, बट यही है कि कॉस्ट इफेक्टिव होगा, आप ज़्यादा दूर आपको नहीं भटकना पड़ेगा। ये कुछ अच्छे पॉइंट्स बताए गए थे इसके बारे में, और हर बार ही हम थोड़े थोड़े दिनों में सुनते रहते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट की स्लाइड्स हैं सारी की सारी, अभी एक्सप्लेन नहीं कर रहा, पहले भी कर चुका हूँ।
ठीक है, NRA CET के बारे में जिक्र तो बहुत बार हुआ, लेकिन मैं जो ऑफिशियली जो गवर्नमेंट की वेबसाइट पे ये चीज़ें हमें देखने को मिली वो बताता हूँ। ठीक है, 21 सितंबर 2020 को जो हमारे डीओपीटी मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह जी, उन्होंने कहा था जो CET होगा सितंबर 2021 से होगा। ठीक है, अभी 2022 चल रहा है, CET का कुछ अता पता नहीं है कि कब होगा। उसके बाद फिर हमारा 9 सितंबर 2021 में अपडेट आया था कि अर्ली 2022 में CET कराया जाएगा। ठीक है, ये भी नहीं हुआ। इसके बाद अभी 22 मई को अपडेट आया था कि ईयर एंड में कराया जाएगा। ईयर एंड में होगा नहीं होगा वो इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। चलते हैं आगे। ठीक है, अभी तक अगर मैं बात करूं ओवरऑल, जब आरटीआई मैं एक्सप्लेन कर दूंगा तो यही समझ में आ रहा है कि बातें बहुत हो रही हैं इसके बारे में, काम इसमें इंटरनली थोड़ा थोड़ा चल रहा होगा, लेकिन बहुत बड़े लेवल पे अभी तक कोई भी काम नहीं हुआ है। ठीक है, काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट दो साल से कोर्सेज भी बेच रहे हैं, सारे काम कर रहे हैं CET से रिलेटेड, सिलेबस भी उनकी वेबसाइट पे मिल जाएगा आपको CET का, लेकिन ऑफिशियली अभी कुछ नहीं आया है। ठीक है, एक छोटा सा अपडेट ये है कि अगर आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं SSC, रेलवे, बैंक किसी भी एग्जाम के लिए, तो एक कंबाइंड सब्सक्रिप्शन प्लान होता है टेस्ट बुक का, वो आप दे सकते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम यूजर्स मिल जाएंगे, अच्छा इंटरफेस है तो अच्छा एनालिसिस आप कर पाएंगे। आज के लिए एक ऑफर है, प्राइस हाइक हो चुका है टेस्ट बुक पे, और सिर्फ आज के लिए अगर आप टेस्ट बुक का पास लेते हैं तो वो 374 का पड़ेगा। कल से मेरे ख्याल से जो रेट्स हैं 499 है, उस पर 10% ऑफ करके 450 के अराउंड वन ईयर का पास रहेगा कल से शायद, आज 374 का है। चलो, अभी ये आरटीआई जो लगाई गई थी, एक स्टूडेंट है उसने ही लगाई थी। ठीक है, उन्होंने मई में आरटीआई लगाई थी अपनी, जिसका रिप्लाई एजेंसी ने 3 जून को भेजा था अपने एंड से। फिर उन्हें कभी मिला होगा, फिर उन्होंने मुझे मेल करा, 4-5 दिन पहले शायद उनका मेल आया था, मैंने अभी रीड करा, तो मैं इसके बारे में वीडियो बना के आपको सारी चीज़ें समझा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हो सकता है आपको सारी चीज़ें विजिबल ना हो, तो मैं एक एक करके सारे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो लिखता रहूँगा और मतलब आपको एक्सप्लेन करता रहूँगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ एनुअल रिपोर्ट्स के बारे में, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के बारे में, कैश फ्लो के बारे में पूछा गया, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है और उसमें यहाँ पे कुछ डेटा दे भी नहीं रखा। ठीक है, NRA CET कब करवाया जाएगा इसकी डेट अभी फाइनल नहीं हुई है। Exam pattern क्या होगा ये भी फाइनल नहीं हुआ है। एग्जाम का सिलेबस क्या होगा ये भी फाइनल नहीं हुआ। ठीक है, एग्जामिनेशन की फीस कितनी रखी जाएगी NRA CET की, ये भी अभी फाइनल नहीं किया गया है। ठीक है, एक public information officer NRA headquarter में रहेगा, आगे ये दे रखा है। उसके बाद टोटल अभी तक कितने एम्प्लॉइज हैं NRA के अंदर, तो टोटल अभी तक सिर्फ 4 एम्प्लॉइज हैं। ठीक है, जो टोटल सैंक्शन स्ट्रेंथ होनी है NRA हेडक्वार्टर की अगर मैं बात करूं, 33 तो NRA हेडक्वार्टर के अंदर एम्प्लॉइज रखने हैं, सैंक्शन स्ट्रेंथ इतनी है, और इसके 6 रीजनल ऑफिसेज होंगे जिसके अंदर 24 एम्प्लॉइज को रखना है। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूं, इन सभी एम्प्लॉइज में से सिर्फ अभी तक 4 लोगों का रिक्रूटमेंट हुआ है। रिक्रूटमेंट किस तरीके से किया जा रहा है, किस बेसिस पे किया जा रहा है, उसके बारे में भी कोई इन्फॉर्मेशन आरटीआई में नहीं बताई गई है। ठीक है, तो अभी तक सिर्फ 4 लोग हैं NRA में।
अगर मैं बात करता हूँ फंक्शनल चार्ट NRA का अभी तक प्रिपेयर नहीं हुआ है। जो NRA के NRA हेडक्वार्टर के डायरेक्टर हैं वो हैं हमारे पास एच के पाटिल सर, जो कि आईएएस ऑफिसर हैं 2002 बैच के। जो एजेंसी टेक्निकल सपोर्ट NRA को प्रोवाइड कराएगी उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन है। टेक्निकल सपोर्ट का मतलब NRA की वेबसाइट को मैनेज करना, ठीक है, सारा का सारा पोर्टल वगैरह बनाना, सब जो भी टेक्निकल काम हो गया, जैसे SSC है, SSC का भी अभी टेक्निकल आप देखते हो SSC की रीजनल वेबसाइट्स हैं, ओवरऑल वेबसाइट हैं, कोई क्वेरी आती है, कुछ दिक्कत होती है वेबसाइट में तो कौन सी टीम उसे हैंडल करेगी, कौन देखेगा, तो टेक्निकल सपोर्ट कौन प्रोवाइड करेगा इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। वेंडर कौन है, एग्जाम पेपर कैसे डिसाइड बनेंगे, उसके बारे में भी कोई इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं है, ठीक है। तो ये भी अपने आप में एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है। SSC में अभी थोड़े टाइम पहले नोटिस भी आया था SSC की वेबसाइट पे टेक्निकल सपोर्ट के लिए जो लोग प्रोवाइड कर सकते हैं वो SSC में अपना आवेदन दे दें। बाकी ये NRA क्या कराएगा, टीयर वन एग्जामिनेशन कराएगा SSC, बैंक और रेलवे का। इसके लिए NRA को इन एजेंसी से कम एजेंसी से कम्युनिकेट करने की जरूरत नहीं है, इन्होंने यहाँ पे ये लिखा है, ठीक है। NRA की अभी तक वेबसाइट चालू नहीं हुई है। अभी आप आरटीआई लगाते हैं तो डायरेक्टली नहीं लगती है आपको, क्या कहते हैं, ग्रीवेंस डालनी पड़ती है, उसके बाद रिप्लाई मिलता है, ठीक है। R T I online dot G O V dot in पे जब आप जाते हैं वहाँ पे डायरेक्टली आप N R A C T select नहीं कर सकते। जैसे SSC में हमें आर टी आई लगानी होती है, डायरेक्टली आर टी आई के ऑफिशियल पोर्टल से हम लगा सकते हैं। NRA में अभी ऐसा नहीं है, तो आपको ग्रीवेंस पोर्टल से जाके आर टी आई लगानी पड़ेगी। वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। कुछ टाइम में R T I online dot G O V dot in पे भी जाके आप N R A C E T से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले पाएंगे। जो हेडक्वार्टर्स होंगे, जैसे कि मैंने बताया सिक्स, सॉरी, जो रीजनल ऑफिसेस होंगे, जैसे कि मैंने बताया सिक्स रीजनल ऑफिसेस होंगे, वो कहाँ पे सेटअप किए जाएंगे अभी ये भी फाइनलाइज नहीं किया गया है, ठीक है। पहले फाइनलाइज होगा, फिर सेटअप होंगे, फिर उसके अंदर एम्प्लॉइज रखे जाएंगे, फिर प्रोसेस पूरा का पूरा चलेगा, ठीक। इसके बाद जो हर डिस्ट्रिक्ट में एक सेंटर होगा, वो सेंटर ओवर ऑलरेडी जो बने हुए हैं सेंटर्स अलग अलग और इंस्टीट्यूट्स के, उन्हें ही यूज किया जाएगा। जैसे टीसीएस के सेंटर्स मिल जाते हैं, ठीक है, वैसे ही यूज करेंगे या गवर्नमेंट अपने अलग से बनाएगी, इसका नहीं पता, ठीक है। तो अभी तक रीजनल ऑफिसेज कहाँ पे होंगे उसका भी फाइनलाइज नहीं किया गया है, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स की तो बात छोड़ ही दो कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में कहाँ कहाँ पे सेंटर होगा। Syllabus, scheme of examination, fee structure, normalisation etcetera, इसे फाइनलाइज करने के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है, ठीक है। उसकी फाइनल रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। इसी से रिलेटेड एक अभी फेक न्यूज भी चली थी जो मैंने कहा था कि फेक हो सकती है और बाद में फेक ही निकली, राइट। तो कुछ भी अभी फाइनलाइज नहीं है इस चीज़ से रिलेटेड।
ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा ये दे रखा है। General body of national recruitment agency is competent all purpose, मतलब ये है कि जो एग्जाम डेट्स वगैरह जो भी डिसाइड करेगी वो general body of national recruitment agency decide करेगी। काफ़ी सारी बॉडीज हैं इसके अंदर, ठीक है, वो उसमें हमारा ज़्यादा काम का नहीं है। NRA एक ऑटोनोमस और सेल्फ रिलायंट बॉडी होगी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर। फीस क्या होगी ये अभी डिसाइड नहीं हुआ, बाकी यही सारी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। अभी यहाँ पे एक सवाल ये भी पूछा था कि कौन सी रिक्रूटमेंट बॉडी है जो सिलेक्ट करती है एम्प्लॉयज़ को NRA के लिए, ठीक है, NRA की पोस्ट को। तो यहाँ पे भी इसका कोई आंसर नहीं है, कोई रिक्रूटमेंट बॉडी ऐसी नहीं है। तो प्रोसेस भी क्लियर नहीं है कि किस तरह से NRA ऑफिस में जो एम्प्लॉयज होंगे वो सिलेक्ट किए जाएंगे। बाकी यही है कितने लोग सस्पेंड हुए या जिन्होंने जॉब लोडिंग, ठीक है, बेकार के क्वेश्चन से ये दोनों छोड़ दो, ठीक है। अगर एक्सपेंडिचर की बात करें जाए तो सवाल ये पूछा था दो हज़ार इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर, दो हज़ार इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर का मतलब एक अप्रैल 2021 से लेके 31 मार्च 2022 तक कितना खर्चा हुआ है अभी तक। तो जो बजट अलॉट किया गया था वो 58 करोड़ रुपीज का किया गया था, जो खर्चा हुआ है वो 13.47 करोड़ का हुआ है NRA CET से रिलेटेड। तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको NRA CET के बारे में मिली और आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं अभी किस लेवल पे काम चल रहा है, ठीक है। बहुत ही मिनिमम चीज़ें हुई हैं, टोटल चार एम्प्लॉयज़ रखे गए हैं, अभी टोटल एम्प्लॉयज़ का सिलेक्शन नहीं हुआ, कौन कौन एम्प्लॉयज़ होंगे, कौन सा वेंडर है जो टेक्निकल सपोर्ट देगा NRA CET को, उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। कहाँ पे सेंटर्स होंगे, रीजनल ऑफिसेज कहाँ पे होंगे, कोई इसके बारे में अभी तक क्लियर क्लियरिटी नहीं है। Exam pattern, syllabus, examination fee, ठीक है। एज लिमिट के बारे में भी पूछा था कुछ, वो भी क्लियर नहीं करा कि मिनिमम एज लिमिट क्या होगी फॉर्म भर N R C E T examination देने की। तो मुझे जो लगता है, जो मेरी पर्सनल राय है इसके बारे में, कि अभी एक डेढ़ साल N R A C E T हो पाना, मतलब Common Eligibility Test हो पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। स्टेटमेंट्स तो हम तीन साल से सुनते हुए आ रहे हैं कि अब हो जाएगा चार महीने में, हो जाएगा पाँच महीने में, लेकिन हो नहीं रहा है, ठीक है। और अभी भी एक साल तक तो मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होगा। जो लोग, अगर आप SSC exams की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, CGL 2022 की तैयारी करनी है, CHSL 2022 की तैयारी करनी है, आंख बंद करके जो अभी तक पैटर्न चलता हुआ आ रहा है SSC में, उसी पैटर्न के हिसाब से अपनी तैयारी करो। CET के वेट मत करो बिल्कुल भी कि हाँ अब इसका सिलेबस आएगा तो मैं इसकी तैयारी करूंगा। बाई चांस एक परसेंट अगर हो भी जाता है 2022 के अंदर CET, जो कि उम्मीद नहीं है, तो भी जो चेंजेस होंगे जब सिलेबस डिक्लेयर किया जाएगा उसके तीन चार महीने आपको मिलेंगे, उसमें एक दो टॉपिक्स अगर कम या ज़्यादा हुए तो वो आप वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अपनी तैयारी नॉर्मल तरीके से कर दें, NRA CET को अपने दिमाग से निकाल दें कि कोई ऐसा एग्जामिनेशन आने वाला है फ्यूचर के अंदर, ठीक है। बैंकिंग एग्जाम 2022 के ऑलरेडी कैलेंडर पहले ही आ गया था, IBPS का हो भी रहे हैं, ठीक है। और SSC exams का 2021 तक का कैलेंडर दिया था, जो कि 2023 तक चल रहे हैं SSC के 2021 वाले एग्जामिनेशन, ठीक है। हो सकता है कि आने वाले टाइम में पाँच छः महीने में CGL CHSL का, जैसे नवंबर दिसंबर में अभी नोटिफिकेशन निकला था पिछली बार, ऐसे ही इस बार भी CGL 2022 का CHSL का उस टाइम के अप्रॉक्सीमेट ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए या उसके एक दो महीने बाद। लेकिन अपनी तैयारी मत छोड़ो, ठीक है। जो लोग बहुत अच्छे होते हैं पहले से एप्टीट्यूड वगैरह में, वो लोग तो वैसे भी कर लेते हैं, लेकिन जो लोग वीक होते हैं, अगर वो एग्जाम टाइम में नोटिफिकेशन आने के बाद सोचेंगे कि हाँ मैं अब तैयारी करूँगा तीन महीने में चार महीने में, तो तैयारी अच्छे तरीके से नहीं हो पाती। अगर आपका बैकग्राउंड वीक है तो तीन चार महीने में आप तैयारी भूल जाओ। जिनका बैकग्राउंड पहले से अच्छा होता है, एप्टीट्यूड पहले से अच्छा होता है, वो तीन चार महीने में तैयारी कर लेते हैं, लेकिन वो फिर भी वो टॉप पोस्ट पे या जो ड्रीम जॉब होती है वहाँ तक नहीं पहुँच पाते। बाउंड्री पे कहीं ऐसी जॉब पे पहुँचेंगे जो उन्हें करनी भी नहीं होगी शायद, राइट। तो अपनी तैयारी अभी से लगो तैयारी में। अभी CHSL का टीयर वन का आंसर की आ गई थी, ठीक है, वो दे दी थी, एनालिसिस भी कर दिया था मैंने। CGL twenty twenty one tier one का भी एनालिसिस दे दिया था, आपको रफ आइडिया लग चुका है कि कहाँ तक पहुँचेंगे आप, ठीक है। अपने अगले बार की तैयारी में लग जाओ, वरना अभी CGL मेंस की तैयारी कर रहे हो तो उसकी तैयारी में लग जाओ। SSC ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लेट चल रहा है, उन्होंने CGL मेंस की डेट नहीं बताई। Selection Post फेज नाइन का एग्जामिनेशन जो कि मार्च में फिनिश हो गया था, अभी तक उसकी टीयर वन का रिजल्ट नहीं आया, फेज टेन के फॉर्म ऑलरेडी फिल हो चुके हैं, ठीक है। CGL twenty twenty one tier one का रिजल्ट कब आएगा उसकी डेट नहीं दे रखी। तो काफ़ी सारी चीज़ें SSC की ऑलरेडी पेंडिंग में है, ठीक है। और NRA CET तो अभी बहुत ही पीछे चल रहा है। तो यही सारा अपडेट था इस वीडियो के अंदर। और जैसे कि मैं बता रहा था आपको, जो कोर्सेज है हमारा मैथ का जो कोर्स मिलेगा आपको, ठीक है, अभी आप तीन में से कोई भी प्लान ऑप्ट करेंगे तो वो इतने प्राइसेस का आपको पड़ेगा, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसेस रखे हुए हैं। इसमें आपको सारे recorded videos, class notes, PDF, practice session सारे मिल जाएंगे। CGL 2021, CHSL 2021 अगर आपने पेपर देखे होंगे तो बहुत मुश्किल क्वेश्चंस नहीं पूछे, बहुत ही गिने चुने कॉन्सेप्ट्स आपको लगेंगे जो नए पूछ लिए, ठीक है। बाकी ज़्यादा कुछ अलग है ही नहीं उसके अंदर, जो उससे पहले तक था, ठीक है, उसमें ही अच्छे सारे के सारे कॉन्सेप्ट सारे लेटेस्ट पैटर्न में बेस्ड मैंने पूरा कोर्स तैयार कर रखा है। अगर आप मैथ्स पढ़ना चाहते हैं अपकमिंग SSC एग्जामिनेशंस के लिए, या फिर अगर आप डी ट्रिपल एस भी एग्जाम देते हैं, आप हरियाणा CET देते हैं, या कोई भी एग्जामिनेशन जो आसपास अभी एग्जाम होने वाले हैं, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब की मैं बात कर रहा हूँ, सिलेबस मैथ्स का मैक्सिमम एग्जाम्स का सेम ही होता है, ठीक है। तो अगर आप एक बार पढ़ लेंगे SSC exams के लिए तैयारी कर लेंगे मैथ्स सेक्शन की, तो आपको उन एग्जाम्स में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आप बस सिलेबस में देख लें कौन कौन से टॉपिक पूछे जा रहे हैं, ठीक। जो भी क्लासेस होती हैं, हर क्लास का हेडिंग, उसमें कितने घंटे का सेशन होगा, उसमें क्या पढ़ाया जा रहा है, वो आपको मिलता है। साथ ही साथ उस क्लास की पीडीएफ विद एनोटेशन मेरे सॉल्यूशन के साथ पीडीएफ आपको मिलती है। उसके बाद क्वेश्चंस के अलग से पीडीएफ इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस के अंदर।
साथ ही साथ क्लास नोट्स इंग्लिश लैंग्वेज में ये सारी चीज़ें अवेलेबल रहती हैं, तो कम टाइम में आप ज़्यादा चीज़ें सीख सकते हैं, ठीक है। अपने हिसाब से सब्सक्रिप्शन प्लान ऑप्ट कर सकते हैं अगर आपको तैयारी करनी है इसकी, ठीक है। अगर आपको अभी डाउटफुल लग रहा है, आप एक्सप्लोर कर रहे हो चीज़ों को, तो पहले एक्सप्लोर करो, अपना माइंड बनाओ कौन से एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, उसके बाद ही कहीं कोर्सेज पे शिफ्ट करना है आपको, ठीक है। देखो अपने आप को, आपको नीड है या नहीं है। बाकी जो लोग ऑलरेडी यूजर्स हैं तो RBE learning dot com पे जाके डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे भी वीडियोज को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ भी वहाँ से डाउनलोड हो जाएगी डेस्कटॉप और लैपटॉप से। और जो पीडीएफ कोर्स होता है वो मैथ्स कोर्स के साथ फ्री रहता है। बाकी इसमें ये सारी पीडीएफ ऑलरेडी अवेलेबल है, आने वाले टाइम में धीरे धीरे पीडीएफ एड ऑन होती जा रही हैं, ठीक है। तो bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।